वुमेन एम्पावरमेंट की बात ये आज का सब्जेक्ट नहीं है, आज का मुद्दा नहीं है, ये सदियों से चलता आ रहा है। इसलिए आज वुमेन अब इतनी एम्पावर हो गई है कि खुद सब काम कर सकती है। आज मैं एक ऐसे सीरियल की बात करने वाली हूं जो बहुत ही प्यारा है, बहुत ही अच्छा है, बहुत ही वैल्यू सिखाता है लाइफ की और साथ में चैलेंजेस से लड़ने की बात भी करता है। नमस्कार दोस्तों, स्वागत करती हूं आपका आपके अपने चैनल Hungry Spirits में। Hungry Spirits देख रहे सारे दर्शकों का मैं अंजू शर्मा दिल से स्वागत करती हूं। तो जो लोग चाहते हैं ऐसे ऐसे सीरियल्स देखना जिसमें उनको वाकई जिंदगी की सच्चाइयों का पता चले, जिंदगी से लड़ने का तरीका पता चले, तो वो अहिल्याबाई का सीरियल जो देख रहे हैं वो भी, जैसे पुण्य श्लोक अहिल्याबाई चल रहा है, उससे पहले एक और सीरियल आता है मेरे साईं, वो भी जरूर देखें, क्योंकि इसमें जिस तरह से सीरियल को बनाया गया है, जैसे सीरियल में बातें होती हैं, जैसे साईं आके सबकी हेल्प करते हैं और हेल्प किस तरीके से करते हैं, ये सारी बातें इस सीरियल में बहुत ही अच्छे तरीके से बुनी गई हैं। तो आज मैं इसी के ऊपर बात कर रही हूँ क्योंकि आजकल जो कहानी चल रही है इस सीरियल में वो मेरी फेवरेट है, क्योंकि वो बात करती है वुमेन एम्पावरमेंट की, औरतों के अधिकार की, औरतों को अपने पैरों पे खड़े होने की। तो चलिए शुरू करते हैं इस बात को, मगर पहले वही गुजारिश, जिन्होंने अभी तक चैनल को Subscribe नहीं किया है कृपया कर लीजिए। साथ में दोस्तों बेल आइकॉन दबाइएगा ताकि आपको हमारे वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो जैसे हम देखते हैं mere sai सीरियल में कि साईं का दरबार लगता है और बहुत सारे भगत उनके दरबार में आते हैं और हर बार नई समस्या का नया समाधान, और वो भी भक्तों के द्वारा ही किया जाता है। वो चमत्कार होते हैं, मगर उन चमत्कारों के पीछे जो भक्तों की परीक्षा होती है वो सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण है। तो mere sai सीरियल की अगर मैं बात करूं तो उसमें सबसे बड़ी जो बात है, उस सीरियल का जो वातावरण है उसमें बिल्कुल भी बदलाव नहीं है। बिल्कुल ऐसा नहीं लगता है कि कोई हम ऐसा सीरियल देख रहे हैं जिसमें कोई आज की स्टोरी जैसे सास बहू की बातें ऐसा मिक्स करके बताया जा रहा है या ड्रामा जानबूझ के क्रिएट किया जा रहा है, ऐसा कुछ नहीं लगता है। तो mere sai सीरियल में जो वुमेन एम्पावरमेंट की इस बार बात हो रही है वो कुछ इस तरीके से हो रही है कि साईं चाहते हैं कि जो औरतें हैं अपने पैरों पे खड़ी हों और अपने दम पे अपना काम करें। और जो झिपरे की स्टोरी चल रही है, इसमें एक करेक्टर है, एक लेडी है जिसकी स्टोरी चल रही है, जिसको ससुराल वालों ने निकाल दिया था और फिर वो अपनी आई के साथ अपने पैरों पे खड़े होने के लिए कारोबार शुरू करती है और फिर उसमें भी उसको बहुत सारी तकलीफें होती हैं। उन तकलीफों से निकलने का रास्ता साईं उसको कुछ इस तरह से दिखाते हैं कि उसके अंदर एम्पावरमेंट आती है, लड़ने की ताकत आती है। वो उसको एक पौधे की एग्जाम्पल देते हैं कि इसको अगर हमें चलाना है तो इसके लिए हमें क्या-क्या यत्न करने पड़ेंगे, ये अपने आप से बड़ा नहीं होगा।
अगर हमें यही पौधा चलाना है तो। तो इस तरह से साई उनको एनकरेज करते हैं और वो अब स्टोरी अभी चल रही है और एंड हमेशा अच्छा ही होता है, क्योंकि तभी ये स्टोरीज जो है आती हैं सीरियल में या फिर हम इनको पढ़ते हैं, क्योंकि इनका एंड हमेशा एनकरेजिंग होता है। और मेरे लिए सबसे बड़ी बात यह है दोस्तों इस सीरियल में, खास करके mere sai में, क्योंकि इसमें जैसे हम सुनते आते हैं ना कि भगवान उनकी मदद करते हैं जो अपनी मदद खुद करते हैं, तो इस सीरियल में भगवान भी है और भगत भी हैं, और भगवान और भगत दोनों की परीक्षा होती है इस सीरियल में। ऐसा नहीं कि भगवान चमत्कार करते हैं, भगत ने थोड़ा सा तकलीफ दिखाई तो भगवान ने चमत्कार कर दिया और सारा कुछ ठीक हो गया। इस सीरियल में बहुत सारी कहानियां ऐसी हैं जिसमें भक्तों ने बहुत सारी परीक्षा दी है और अंत में उनका विश्वास जो साईं के ऊपर है वो डगमगाया नहीं है। अंदर से जो उनका विश्वास है वो साईं समझते हैं, इसलिए वो भक्तों की रक्षा के लिए खुद पहुंचते हैं और उन्हीं के द्वारा उनकी रक्षा करवाते हैं। दहेज के ऊपर भी इस सीरियल में बात हुई है और बहुत सारे विषय हैं, और मैं कोशिश करूंगी कि अगर मैं इस सीरियल को लेके आपके साथ वीडियोस और ज़्यादा शेयर कर सकूं तो मुझे अच्छा लगेगा। आप भी अपनी राय दीजिएगा, क्योंकि ये सीरियल मुझे बहुत पसंद आया और ख़ास करके जो अब जो स्टोरी चल रही है वो भी बहुत प्यारी चल रही है। और समय निकालने की ज़रूरत है बस दोस्तों, समय निकालिए और ऐसे सीरियल्स देखिए जिनमें आपको आगे बढ़ने की जो है सीख मिले। एंटरटेनमेंट भी होती है, साथ में आगे बढ़ने की सीख भी मिलती है। तो इस सीरियल के लिए मेरा आज इतना ही कहना है। आपकी फीडबैक का मैं इंतजार करूंगी, कृपया अपनी फीडबैक अपने comment के जरिए दीजिए। देखते रहिए channel Hungry Spirits. Thank you so much.
Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel.